Hello viewers, welcome to my YouTube channel. व्रत के लिए साबूदाने की recipe बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने ये सबसे छोटे साइज़ का साबूदाना लिया है। ये तीन साइज़ में आता है, एक ये छोटे वाले हैं और इससे एक मीडियम आता है और एक सबसे बड़ा आता है। तो जब भी हम कोई recipe बनाते हैं तो ज़्यादातर ये छोटा वाला साबूदाना ही यूज़ करते हैं या फिर मीडियम वाला। साबूदाने को दो से तीन घंटे तक भिगाना होता है, तभी ये फूल के अच्छे से आता है और तभी इसकी recipe अच्छी बनती है। तो मैंने पहले से साबूदाने भिगा के रखे हुए हैं, तो चलिए उनको ले लेते हैं। ये ये साबूदाने अच्छे से फूल गए हैं और तीन घंटे हो गए हैं इनको और अच्छे से फूले हैं। तो मैं आपको इन साबूदानों को कंपेयर करके दिखा रही हूँ। ये साबूदाना इतना छोटा सा है और ये फूल के कम से कम चार गुना हो जाता है। तो ये देखिए, इतना छोटा सा साबूदाना और फूल के चार गुना हो गया है। तो एक कटोरी साबूदाना आपके चार कटोरी साबूदाने के बराबर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं इनका पानी ड्रेन आउट कर देती हूँ। तो नीचे मैंने बर्तन लगा लिया है और छलनी लगा के इसका पानी हटा देते हैं। तो ये देखिए पानी निकल गया है और अच्छे से पानी निचुड़ जाए तो मैं इसे ऐसे दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी इसमें, तब तक हम recipe की तैयारी कर लेते हैं।
recipe अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे बेल बटन दिया गया है तो उसको भी प्रेस कर दीजिए।
सबसे पहले मैंने ये बॉयल आलू ले लिए हैं, ये चार medium-sized के आलू हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें ग्रेट करेंगे। तो ग्रेट करने के लिए आप कोई भी ग्रेटर ले सकते हैं और इस तरह से यदि महीन ग्रेटर होता है तो आपका अच्छे से ये बन के तैयार होगा और मोटा होगा तो थोड़ा मोटा बन के निकलेगा। तो चलिए इसको ग्रेट कर लेते हैं। इसको नाप लेती हूँ कि ये कितने हैं, मैं आपको बता रही हूँ। नापने का पर्पज़ यही है कि हमारा ये जो हम बना रहे हैं recipe वो परफेक्ट बने। तो ये एक, एक बाउल और ये, ये हमारा दो बाउल है। दो बाउल मतलब जितना हमने साबूदाना लिया है, है उसी के हिसाब से हम ये ले रहे हैं। एक कटोरी हमने साबूदाना लिया था और ये फूलने के बाद आपको कितना साबूदाना चाहिए आपको उसका अंदाज़ा करना है। देखिए ये मैंने एक हरी मिर्च ली है, इसको भी बारीक चॉप कर लेंगे। तो, तो ये देखिए हरी मिर्च का चॉप कर ली है और मैंने ये अदरक लिया है तो थोड़ा सा इसमें अदरक भी ग्रेट कर लेंगे। तो अदरक हरी मिर्च ले लिया है मैंने। अब हमें साबूदाना कितना लेना है चलिए मैं बता दे रही हूँ। इसी बाउल से हम नापेंगे।
जितना हमने आलू लिया था उसका आधा हमें साबूदाना डालना है। आलू को फैला लेते हैं और इसी में हम ये साबूदाने और अदरक और हरी मिर्च डाल देते हैं इसी में। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम ये सेंधा नमक ले रहे हैं, ये व्रत वाला नमक है। और ये काली मिर्च, इसको भी क्रश करके डाल देते हैं। अब ये देखिए थोड़ा सा कड़ी पत्ता लिया है, इससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है एकदम से, तो आप इसको ज़रूर से डालिए। और
अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका डो प्रिपेयर कर लेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स करते हुए इसको एक जगह इकट्ठा कर लेना है और इसका डो तैयार हो जाता है। डो हमारा तैयार हो गया है। अब इसके पेड़े बनाते हुए मैं इसके अंदर Roasted मूंगफली डाल रही हूँ। आप चाहें तो ये Roasted मूंगफली को क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो ये मुझे ऐसे ही पसंद है, तो आप चाहे तो छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए और इसके अंदर भर के इस तरह से पेड़े तैयार कर लीजिए। ये डो थोड़ा सा चिपकता है, तो इसके लिए आप घी का हाथ लेके हल्का सा हाथ घी हाथ में घी लगा के और इस तरह से पेड़े तैयार कर दीजिए। सारे पेड़े बन गए हैं। अब मैं इनको हाथों पे घी लगा के चिकना कर रही हूँ। तो इस तरह से हाथ पे घी लगाएँगे और इनको गोल गोल करते हुए और इस तरह से हल्का हाथ से शेप देते हुए इनको सेट करेंगे। अब ये बिल्कुल भी हाथों पे चिपक नहीं रहा है और ये बहुत अच्छे से इस तरह से चिकने हो जाते हैं। तो ये देखिए हाथों को भी देख लीजिए और इनकी शेप भी देख लीजिए। आप इस तरह से आप इनकी शेप को एक सा कर सकते हैं। तो ये देखिए सारे बनके तैयार हो गए हैं। अब बारी है इनको तलने की। तो तलने के लिए मैंने फ्राई पैन गैस पर रख दिया है। इनको हम शैलो फ्राई करेंगे।
ये हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो मैं इसमें दो चम्मच घी डाल दे रही हूँ। इनको हम से, सैलो फ्राई करेंगे तो थोड़ा ही घी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। थोड़ा सा इसको गर्म होने देते हैं। देखिए घी को थोड़ा चेक कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा एक साबूदाना डाल के देखा है तो ये सिक रहा है। चलिए इनको रख देते हैं।
इनको रखने के लिए थोड़ी-थोड़ी दूरी पर फैलाते हुए रखें, ज़्यादा पास में नहीं रखें, नहीं ये आपस में चिपक जाएँगे। तो मैंने थोड़ा सा फैला के रखा हुआ है अब इनको थोड़ा सा सिकने देते हैं नीचे और एक साइड से मैंने ये पलट दिए हैं। तो देखिए फूल के कितने बड़े हो गए हैं और ये आपस में चिपके नहीं, इसलिए इनको दूर दूर रखा जाता है। तो इनको दो से तीन बार पलटते हुए हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। तो ये देखिए हमारे हल्के सिक गए हैं तो मैं इनको थोड़ा सा और पलट देती हूँ और इनको जैसे ही गोल्डन हो जाएँगे उनको मैं निकाल के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारे अच्छे से सिक गए हैं। अब मैं इनको निकाल के आपको दिखा देती हूँ कि ये कैसे बने हैं। तो इनको सावधानी से निकालना है और ये देखिए कितने बढ़िया बन के तैयार हुए हैं। इस तरह के ये एकदम से ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है। तो इस तरह से आप इनको ज़रूर से बनाइए और अब मैं दूसरा बैच भी इसी तरह से सेक ले रही हूँ। तो इसके लिए भी मैंने एक एक करके ही इस पर डाला है और इनको अलट पलट करके सेक लिया है। तो हमारा दूसरा बैच भी सेक के तैयार हो गया है। यदि आपको थोड़ी देर में खाने हैं तो इनको आप हल्का सेक के भी निकाल सकते हैं और जब भी आपको खाने हो तो आप उनको गरम करके और हल्का सा फ्राई करके सेक के निकाल लीजिए। तो आपको इतना टाइम भी नहीं लगेगा और आपका समय भी बचेगा। तो ये देखिए कितनी बढ़िया recipe बनके तैयार हुई है। इस तरह से आप व्रत में बना के रख लीजिए और इनको जब भी आपका मन हो तो गरम करके इनको तो उस समय खा लीजिए। तो आप इनको चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं और आप जब व्रत ना हो तब भी आप इनको बना सकते हैं। और ये हरी चटनी के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो व्रत वाली चटनी की recipe मैं पहले भी डाल चुकी हूँ, काफ़ी सारी चटनी की recipe तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये देखिए तोड़ के मैं दिखा रही हूँ कितना बढ़िया बना है। अंदर इसमें मूंगफली की फीलिंग है। जब मूंगफली ही इसके साथ मुँह में आती है तो एक एक बाइट में मूंगफली का टेस्ट आता है, तो ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। तो आप इस recipe को ज़रूर से ट्राई करिए। और आपकी यदि आपको मेरी recipe अच्छी लग रही है और आप इसे बनाना चाह रहे हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जो न्यू व्यूअर्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस यदि आपको recipe पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। Thank you.